हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके एग्ज़ाम के बारे में। बहुत सारे स्टूडेंट्स का कहना था, स्टूडेंट्स कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके बोल रहे थे कि अगर हम एग्ज़ाम नहीं देते हैं या एग्ज़ाम में हमारी बैक आ जाती है तो ऐसे में हमें क्या करना है दोबारा एग्ज़ाम देने के लिए। तो दोस्तों आइए बिना देरी करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि अगर आपको दोबारा एग्ज़ाम देना है तो इसके लिए आपको क्या करना होगा। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले, जैसा कि आप जानते हैं कि अभी आपके जून 2023 के एग्ज़ाम चल रहे हैं, तो अगर आप भी अपने एग्ज़ाम की तैयारी करना चाहते हैं, आपके पास टाइम नहीं है, अब अपने एग्ज़ाम की तैयारी जो है वो IGNOU गाइड बुक से कर सकते हैं। इसके लिए आपको सिंपली क्या करना है, नीरज गाइड बुक की ऑफिशियल वेबसाइट जो है उस पर आना है। यहाँ पर जब आप आएंगे तो नीरज पब्लिकेशन की तरफ से IGNOU के सभी स्टूडेंट्स को एक खास ऑफर दिया जा रहा है। अगर आप IGNOU की गाइड बुक नीरज पब्लिकेशन की तरफ से 500 से ज़्यादा की परचेस करते हैं तो आपको फ्लैट 50% का डिस्काउंट दिया जा रहा है। और अगर आप पेमेंट मोड में मेरा स्पेशल प्रोमो कोड MA2023 use करते हैं तो आपको अलग से एक्स्ट्रा डिस्काउंट दिया जाएगा। तो आज ही इस ऑफर का फ़ायदा उठाएं और एग्जाम में आप आराम से ईजिली अपने एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं। तो दोस्तों आइए आप टॉपिक पर आते हैं। तो स्टूडेंट्स का कहना है कि अगर हम एग्ज़ाम में फ़ेल हो जाते हैं या एग्ज़ाम में बैक आ जाती है या हम एग्ज़ाम ही छोड़ देते हैं तो ऐसे में हमें क्या करना है, क्या दोबारा एग्ज़ाम देने का मौका हमें मिलता है? तो जो स्टूडेंट्स फेल हो जाते हैं या उनकी बैक आ जाती है या वो एग्ज़ाम स्किप कर देते हैं तो उन्हें 6 महीने बाद एक बार और एग्ज़ाम देने का मौका मिलता है। IGNOU में 2 सेशन में एग्ज़ाम होते हैं, एक जून और एक दिसंबर। मान लीजिए किसी भी स्टूडेंट्स ने जून 2023 का एग्ज़ाम नहीं दिया या फिर जून 2023 का एग्ज़ाम स्किप कर दिया या जून 2023 के एग्ज़ाम में वो फेल हो गए, तो अब आपके पास मौका है, आप 6 महीने बाद दिसंबर में एक बार फिर से एग्ज़ाम फॉर्म भरे जाएंगे। जब एग्ज़ाम फॉर्म भरे जाएंगे तो आपको एग्ज़ाम फॉर्म भर के इसके बाद दिसंबर में एग्ज़ाम देना है। दिसंबर के लिए जो आपके एग्ज़ाम फॉर्म है वो आपके अक्टूबर 2023 में भरे जाएंगे। Then अक्टूबर 2023 में एग्ज़ाम फॉर्म भर के आप दिसंबर 2023 में एग्ज़ाम दे सकते हैं। ऐसे ही अगर आप दिसंबर 2023 का एग्ज़ाम छोड़ते हैं, मान लीजिए आपने दिसंबर में एग्ज़ाम दिया उसमें आपकी बैक आ गई, या फिर दिसंबर का आपने एग्ज़ाम स्किप कर दिया, तो इसके बाद जून में एग्ज़ाम होंगे तो जून का एग्ज़ाम फॉर्म आपको अप्रैल में भरना है। Then अप्रैल में एग्ज़ाम फॉर्म भरने के बाद आप जून में एग्ज़ाम अपना दे सकते हैं। यानी कि 6-6 महीने बाद आपको मौका मिलता है। आपको नेक्स्ट ईयर का वेट नहीं करना है कि आप नेक्स्ट ईयर के पेपर के साथ अपने सारे पेपर देंगे, क्योंकि इससे काफ़ी प्रॉब्लम भी हो जाती है। आपके सारे पेपर एक साथ देना पॉसिबल नहीं है क्योंकि पेपर क्लैश हो जाते हैं और एग्ज़ाम की प्रिपरेशन भी नहीं हो पाती है। इसलिए आपके पास 6 महीने बाद ऑप्शन रहता है। बाकी यूनिवर्सिटीज़ में ऐसा नहीं होता है, क्योंकि बाकी यूनिवर्सिटीज़ में क्या होता है, जब आप नेक्स्ट ईयर में जाएंगे तो नेक्स्ट ईयर के पेपर के साथ ही आपको जो आपके बैक के पेपर हैं वो देने का मौका मिलता है। पर IGNOU में ऐसा नहीं है। IGNOU में आपको 6 महीने बाद क्योंकि हर 6-6 महीने बाद पेपर होते रहते हैं, तो 6 महीने बाद आपको मौका मिलता है, आप 6 महीने बाद अपने पेपर दे सकते हैं। इससे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। स्टूडेंट्स का कहना है कि क्या इससे मार्कशीट में या ग्रेड कार्ड में या रिजल्ट में कोई प्रॉब्लम होगी, तो इससे आपके कोई भी रिजल्ट में प्रॉब्लम नहीं होगी। बस आपका जो प्रोग्राम है वो टाइम से कंप्लीट हो जाए, आप पेपर जो है वो अपना 6 महीने बाद दे सकते हैं। तो दोस्तों I hope आपको वीडियो समझ आई होगी कि आपको क्या करना है। अगर आप कभी भी एग्ज़ाम स्किप करते हैं या एग्ज़ाम में आपकी बैक आती है तो आपको 6 महीने बाद जून का एग्ज़ाम स्किप करते हैं तो दिसंबर में, दिसंबर का एग्ज़ाम स्किप करते हैं तो आप जून में एग्ज़ाम दे सकते हैं। और एग्ज़ाम देने के लिए सिर्फ आपको एक चीज़ करनी होती है, एग्ज़ाम फॉर्म भरना होता है और आपको कुछ नहीं करना है। एग्ज़ाम फॉर्म भरना कैसे है, तो जब भी एग्ज़ाम फॉर्म रिलीज़ होते हैं, जून के एग्ज़ाम फॉर्म ज़्यादातर मार्च अप्रैल में और दिसंबर के एग्ज़ाम फॉर्म ज़्यादातर आपके सितंबर अक्टूबर में रिलीज़ होते हैं। जब आपके एग्ज़ाम फॉर्म आते हैं तो यहाँ पर अलर्ट वाले सेक्शन में या फिर आपको यहाँ रजिस्टर ऑनलाइन पे जाना है और नीचे यहाँ पर लिखा होगा टर्म एंड एग्ज़ाम, इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एग्ज़ाम फॉर्म का ऑप्शन आ जाता है। अगर एग्ज़ाम फॉर्म रिलीज़ हुए हैं तो यहाँ पर एग्ज़ाम फॉर्म आपको मिल जाएगा। तो ऐसे एग्ज़ाम फॉर्म भर के आप एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो दोस्तों I hope आपको वीडियो समझ आई हो। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।